एक बार फिर अतीती अध्यापकों ने परदेश की भादबा सरकार के खिलाफ मोचाख हो दिया है सेक्टर बार में अतीती अध्यापक अपनी मांगों को लेकर धरने पर बैठे हुए है वहीं एक अध्यापक आमरन अंचन पर बैठा हुआ है जहां करल धरने पर बैठी अतीती अध्यापकों ने अपने खून से प्रधान मंत्री के नाम पत्र लिखा तो वहीं आज सभी अतिती अध्यापक करनाल की सड़कों पर उतर कर प्रदर्शन करते हुए अस्पताल चौंक पहुंचे और वहाँ पर सभी महिला अतिती अध्यापकों ने अपनी चुनिया जलाए परदेश सरकार के खिलाब उन्होंने जमकर नारेबादी की और उन्हों चेतावनी देते हुए का कि यदि हमारी अबस नहीं सुनी गई तो हम अगली ऐसी रण निती बनाएंगे जिसके बारे में सरकार ने कभी सोचा वे नहीं होगा आपको बता देगी मांगों को पूरा करवाने के लिए अतीती ध्यापक कई बार अपने विरोज जाहिर कर चुके हैं जिसको लेकर पिछली बार एक अतीती ध्यापक ने मुंदन भी कराया था उसके बाद अतीती ध्यापकों की परदेश सरकार के नेताओं से मुलाकात थी इनकी मांग को पूरा करने का श्वासन दिया गया था लेकिन अभी तक इनकी मांग पूरी नहीं हुई के साथ आज हमने अपना रोज पर कट करते हुए चुनियों को जला के अपने मान सम्मान को वरेवजार में माननी मुखे मंत्री के सियम शिट्टी में ऐसी कटना है और उसको पता ना हो यह वह नी सकता बाद सरकार तक पहुंचाई कि उनकी द्वारा जो वादा किया था उसको जुठा वादा किया था उसको सचाई में बदली और हमें समान काम समान वेतरन के लिए फिर से यहाँ पर प्रोटेस्ट किया है हम इतने सालों से लगे हुए है आज तक खमें पका नहीं किया गया है पुपाजबा रहें उसको सरेबजार हमने आपे बाजबा की जो हमारी नीती है उसके खिलाफ हमने रोजब करते हुए हमने इनको जलाए है हमें पक्ता नहीं किया जाता है जब तक हमें इसे अपना रोश परकट करते रहेंगे हमने जो आज का जो कारी किरम है यह अस्पताल चौक तक हमारी बहनों ने जुलूस निकाला है हमारे एक साथ ही लाजकुमार काली रमन एक सितंबर से आमण एंसन पर बैठा हुआ है जाए और जब तक सरकार रेगुलर्स नहीं कर रही उन्हान काम को वज़ों समान अथन दिये जाए जाहे सपर सरकार के सरकारी सब्सक्राइव में पिसले चौदे बर से काम कर रहे हैं और करेंगे और चुनावी गोशन अपत्र में भी भारतिन तपायटी ने सामिल किया था कि हम गेश्टेशन को रेगुलाइज करेंगे लेकिन जहां तो फरवरी के महीने में एक पास करके जो अट्थामन साल तक हमारी सेवाय कंट्यूनियू लखी जाएंगी केवलेट एक्ट पास किया है और एक्ट केवल चलावा है और कहीं कुछ भी नहीं है हमारे हर्जेबीटी को 56,000, टीजीटी को 30,000 और पीजीटी को 36,000 रुपे सेली मिलती है जबकि रेगुलर टीचेर 70-80,000 रुपे सेली उठादा है 14 साल तक काम करने के बावजूद भी पहुंचेंगे और जो सक्षक देवा सब्सक्राइब करें और देखी गई वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें